Hi everyone, welcome back to the channel Anvesha's creativity. मेरे सभी दोस्तों को रजनी का प्यार भरा नमस्कार। तो जब भी हम पौधे लगाते हैं, हम हमेशा ये सोचते हैं कि ये अच्छे से फले फूले और खूब अच्छे से फल फूल देते रहें, स्वस्थ रहें। तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ अपने कुछ आठ से भी ज़्यादा साल पुराने पौधे, जो कि मेरे सात से आठ साल पुराने पौधे हैं, और उनकी मैं देखभाल किस तरीके से करती हूँ जो इतने साल पुराने होकर के भी, वो भी स्पेशली गमले में, क्योंकि ज़मीन में तो फिर भी पौधे ग्रो हो जाते हैं, लेकिन गमले में बहुत मुश्किल होता है इतने लंबे समय तक किसी भी पौधे को ग्रो करना। तो चलिए आज शेयर करती हूँ आपके साथ में कुछ पौधे, जिनमें सबसे पुराना पौधा है मेरा ये अरीका पाम, जो है लगभग आठ साल से भी ज़्यादा पुराना पौधा। तो सबसे पहला पौधा मेरा यही था जो इस घर में आने के बाद में मैंने ख़रीदा था, और ये कई बार मैं इसको मल्टीप्लाई कर चुकी हूँ। इसके ख़राब होने का सिर्फ एक ही कारण होता है कि अगर आपने इसको बहुत तेज़ धूप में रखा है तो इसकी पत्तियाँ जल जाती हैं, और अगर आपने इसमें ज़्यादा पानी दिया है तो इसमें काले-काले धब्बे पड़ जाते हैं। इसमें पेस्ट वगैरह नहीं लगते हैं, लेकिन पानी का और धूप का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। ये मैंने अच्छी ग्रोथ के लिए लगभग 22 इंच के गमले में लगाया हुआ है, लेकिन अभी भी फिर भी इसको रिपोर्ट करना बाकी है, जिसकी वजह से इसकी पत्तियाँ जल रही हैं। तो वो जल्दी रिपोर्ट करूँगी मैं, तो आपके साथ में शेयर करूँगी। दूसरे नंबर पे पुराना पौधा जो है ये है मेरा अजवाइन का पौधा, जो कि लगभग छः से सात साल पुराना है। इसका मदर प्लांट जो है वो मैंने गिफ्ट कर दिया, और उसमें से कई बार कटिंग लगा लगा के मैंने कम से कम छः से सात पौधे बनाए, और वो मैंने बहुत बार गिफ्ट किए हैं। और छोटी-छोटी सी कटिंग्स मैं अपने लिए रखती हूँ, और ये देखिए इतना ज़्यादा मेरा फिर भी ग्रो हो जाता है। पहले मैंने इसको कप में ग्रो किया था, फिर छोटे गमले में ट्रांसफ़र किया, फिर ये दूसरे गमले में ट्रांसफ़र किया, और जितने बड़े गमले में इसको लगाते हैं ना, ये उतनी जल्दी जल्दी ग्रो करता है। तो इसकी अच्छी ग्रोथ के लिए तरीका यह है कि अगर आप इसको धूप में रखेंगे तो ये जल्दी ग्रो करता है। लिक्विड फर्टिलाइज़र अगर इसमें देंगे तो ये जल्दी ग्रो करता है, और पानी का थोड़ा ध्यान रखेंगे तो ये अच्छे से चलता रहेगा। सर्दियों में हालांकि थोड़ा सा मुरझा जाता है, पर ये अच्छे से चलता है। अच्छा, मनी प्लांट भी मेरी सबसे पुरानी पौधों में से एक है। ये भी लगभग आठ साल से ज़्यादा पुरानी मेरी मनी प्लांट है। इसको मैं पाँच से छः बार मल्टीप्लाई कर चुकी हूँ। बहुत सारी मनी प्लांट मैं गिफ्ट में भी दे चुकी हूँ। और आप यकीन मानेंगे, एक बार तो मैंने पिछले से पिछले साल की बात है, मैंने अपनी बहुत सारी मनी प्लांट काट के फेंकी थी क्योंकि बहुत बड़ी हो गई थी और इसकी वजह से दीमक भी लग गई थी। मनी प्लांट किस तरीके से ग्रो करती हूँ इसके ऊपर मेरे बहुत से वीडियो हैं, आप मेरी गार्डनिंग प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। और ये देखिए, ये छोटे से गमले में लगाई हुई है मैंने, लगभग ये आठ इंच का पॉट है और इसमें देखिए कितनी लंबी मनी प्लांट है। तो ये भी मेरा बहुत पुराना पौधा है, इसकी केयर ज़रूर देखिएगा। हालाँकि सर्दियों में थोड़ा सा मुरझा जाता है, लेकिन इसकी कटिंग्स मैं बहुत सारी जगह लगा देती हूँ तो मेरा मनी प्लांट कभी भी ख़त्म नहीं होने पाता और एक से दूसरे में गमलों में चेंज करते रहेंगे तो बहुत अच्छे से चलता रहता है। नेक्स्ट मैं बात करूँगी मेरे इस ग्रीन हेज प्लांट की। तो ये ग्रीन हेज प्लांट ये सबसे पहले प्लांट्स में से एक है जो मैंने इस घर में आने के बाद में ख़रीदा था और इसकी बिल्कुल भी देखभाल ना के बराबर की जाती है और इसको सर्दियों में जो है हल्की सी धूप में रखा जाता है, हल्की सी नहीं प्रॉपर धूप में। अब जैसे कि विंटर स्टार्ट हो गई है तो अभी अक्टूबर तक तो मैं लास्ट तक इसको शेड में ही रखूँगी, सेमी शेड में, और बाकी अक्टूबर के बाद में नवंबर में इसको धूप में रख देती हूँ। बाकी समर्स में इसको पूरा शेड में रखती हूँ, बहुत अच्छे से चलता है। इसके बाद मैं बात करूँगी ड्रेसिना के प्लांट की। ड्रेसिना का प्लांट आपको पता ही है, मैंने कितने सारे, अगर आप मेरे गार्डनिंग वीडियो देखते हैं तो आपको पता रहेगा, मैंने बहुत सारे प्लांट लगाए हुए हैं ड्रेसिना के इसी मदर प्लांट से। ये मदर प्लांट है और इसमें से बहुत सारे पप्स निकलते हैं, तो इसी से देखिए मैंने एक ये बड़ा वाला बनाया है, इससे मैंने कम से कम छः से सात प्लांट मैंने गिफ्ट कर दिए हैं और इसके जो छोटे-छोटे पप्स होते हैं मैंने काफ़ी सारे छोटे-छोटे गमलों में लगाए हुए हैं। इसको भी मैं शेड में रखती हूँ और जैसे सर्दी होती है, दिसंबर की सर्दी होती है तो उसमें तो धूप नहीं निकलती है, नवंबर में भी काफ़ी सर्दी होने लगती है, तो इसको हल्की सी धूप में ज़रूर रखती हूँ जिससे कि एक से डेढ़ घंटे की धूप मिले। और ये पौधा है मेरा लगभग चार से पाँच साल पुराना। यह है जेड प्लांट और जेड प्लांट मैंने कटिंग से ही काफ़ी सारे गमलों में लगाया है। एक पौधा लेकर के आई थी और उसके बाद से ये देखिए ये हैंगिंग का बना रही हूँ, तो इसमें काफ़ी लंबा होता चला जा रहा है। इसके अलावा ये देखिए ये मैंने अभी दो से तीन महीने पहले आपके साथ में शेयर किया था, कटिंग से लगाया था, इतना ग्रोथ हो गई है इसकी। इसका मदर प्लांट जो है वो मैंने दूसरी बालकनी में रखा हुआ है, आपने देखा भी होगा मेरे गार्डनिंग वीडियो अगर देखते हैं तो। तो ये बहुत अच्छे से ग्रो होता है। कोकोपीट में लगाएं, पानी कम दें, थोड़ा अगर सनलाइट में रखेंगे तो अच्छे से ग्रो करता रहेगा। कटिंग से लगा दें, विंटर में हालाँकि कटिंग ना लगाएँ इसकी। और इसका सबसे बेस्ट टाइम होता है या तो मार्च के बाद में इसकी कटिंग लगाएँ या फिर अगस्त के करीबन लगाएँ। उसके बाद में जो दो प्लांट हैं मेरे सबसे बेहतरीन प्लांट, बहुत पुराने प्लांट, वो है गुलाब और बोगनविला। तो गुलाब और बोगनविला में एक ये येलो गुलाब और एक छोटे वाले बोगनविला जो है वो मेरे लगभग पाँच छः साल पुराने हैं, बहुत अच्छे से चल रहे हैं और फूल देते हैं। अभी इनमें हालाँकि थोड़ा सा काम करना बाकी है जो कि मैं अक्टूबर में करती हूँ, तो वो मैंने वीडियो आपके साथ में शेयर कर रखा है ऑलरेडी। अगर आपने नहीं चेक किया तो गार्डनिंग प्लेलिस्ट चेक करें, उसमें है टाइटल कि अक्टूबर में गुलाब में किए जाने वाले ज़रूरी काम। तो गुलाब और बोगनविला में अक्टूबर के मंथ में मैं ज़रूरी काम करती हूँ जिससे कि पूरी विंटर में अच्छे से फ्लावरिंग होती रहे गुलाब में। तो मेरे पास दो गुलाब हैं, एक तो मैंने बाद में लिया था, एक ये मेरा पाँच से छः साल पुराना है येलो वाला गुलाब।
साथ ही साथ ये बोगनविला जो मैं दिखा रही हूँ आपको, ये छोटे फूल देता है मतलब छोटी छोटी पत्तियों वाले फूल तो ये भी मेरा बहुत पुराना है। इसके बाद में एक बात करती हूँ मैं प्लांट की जो मेरा बहुत पुराना है, सुख शांति का प्लांट। ये भी काफ़ी साल पुराना है। हालांकि सुख शांति के प्लांट में अगर ज़्यादा पानी देते हैं तो मिलीबग की प्रॉब्लम हो जाती है, लेकिन ये प्लांट मैं कटिंग करती रहती हूँ, बहुत अच्छे से ग्रो होता रहता है मेरा। स्पाइडर प्लांट भी मेरा काफ़ी साल पुराना है और तुलसी तुलसी मेरी सबसे ज़्यादा पुरानी है, लगभग 10 से 11 साल हो गए हैं मेरी तुलसी को। ये कभी भी, और कोई विश्वास नहीं मानेगा कि 11 साल से मेरे पास तुलसी है। एक ही प्लांट से इसमें बहुत सारे पौधे झड़ते रहते हैं, झड़ते रहते हैं और पौधे बनते रहते हैं। ये देखिए एक ये बन गया है और एक और भी दिखाऊंगी अभी नीचे। तो क्या करती हूँ मैं, जैसे ये पौधे छोटे-छोटे थोड़े बड़े होने लगते हैं तो इनको मैं डब्बों में अलग-अलग शिफ्ट कर देती हूँ। तो बाई चांस जैसे कोई तुलसी सूख जाती है तो फिर ये ग्रो हो जाती है। ये देखिए ये भी मेरी बहुत पुरानी मतलब तुलसी में से ही झड़ करके बने हैं। तो इस तरीके से तुलसी कभी पुरानी मेरी होती नहीं है, लगभग 10 से 11 साल पुरानी मेरी तुलसी अभी भी मुझे नए-नए पौधे दे रही है। और उसका मदर प्लांट हालांकि ख़त्म हो चुका है, लेकिन जो छोटे-छोटे प्लांट बनते हैं उसमें से ही काफ़ी हो गए। और ये है मेरा सुख शांति का पौधा जिसमें लग गए हैं मिली बग। इसको मैं थोड़ा सा क्लीन करूँगी और इसका पेस्टिसाइड मैंने आपके साथ में ऑलरेडी बहुत सारे शेयर कर चुकी हूँ। कोई भी ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड स्प्रे करें, तीन चार दिन लगातार स्प्रे करें, माइल्ड सा ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड, तो आपका पौधा ठीक रहेगा। फिलहाल आज की जानकारी इतनी ही थी, आशा करती हूँ आपको पसंद आई होगी। अच्छा लगा वीडियो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। इसी तरीके से अपने गार्डन जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. Be happy, be active, happy gardening.